Hello everyone, welcome back to my channel. And इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक मेरा सीक्रेट indicator, जिस indicator को यूज़ करके मैंने पिछले साल 15 लाख के कैपिटल पे 1.5 लाख पर मंथ का प्रॉफिट जनरेट किया था। तो रफली मेरा प्रॉफिट 18 लाख सिर्फ एक ये indicator एंड इसके साथ वाली स्ट्रैटेजी से मैंने डेवलप किया था। एंड मैं इस वीडियो में आपको वो दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो देख लेते हैं मेरा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, इसमें प्रूफ। तो ये जो indicator था ये क्रूड ऑयल पे मैंने यूज़ किया था क्योंकि क्रूड ऑयल का indicator है। एंड ये है मेरा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। तो इसको मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ ऑथेंटिसिटी के लिए। एंड आपने मेरी वेरीफाइड प्रॉफिट एंड लॉस की लिंक तो देखी ही होगी पुराने वीडियोस में, तो आप फिर अगर आपने नहीं देखी है तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। बट मैं यहाँ ये लिंक रिफ़्रेश करके आपको एक बार दिखा देता हूँ मेरे प्रॉफिट्स और लॉसेस। तो ये था मेरा कमोडिटी सेक्शन का प्रॉफिट। एंड अब मैं सिर्फ क्रूड अगर सर्च करूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ तो चलिए मैं सबसे पहले आपको अपने लॉसेज ही दिखाता हूँ, क्योंकि हर कोई पहले प्रॉफिट ही दिखाता है, तो मैं लॉसेज दिखा देता हूँ आपको। तो आप लॉसेज यहाँ हम ऐड अप कर लेते हैं कितने हैं। तो ये सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी, फिफ्टी, तो ये रफली दो लाख के हुए लॉसेस आसपास यहाँ तक, फिर टू लैक्स यहाँ तक तीन लाख, दिस इज़ अराउंड साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन प्लस ये राउंड फिगर करके अगर मैं करूँ तो चार लाख के आसपास के लॉसेस थे सारे ट्रेड से जो मैंने इस indicator के बेसिस पे लिए थे। नाउ अब आपको मैं दिखा देता हूँ प्रॉफिट। तो आप यहाँ देख ही सकते हैं कि मेरे पहले जो दो प्रॉफिट्स हैं सबसे बड़े, वो मेरे टोटल लॉसेस से ओवरऑल जो हैं ज़्यादा हैं। तो वही लोग मेरे से पूछते हैं कि लो एक्यूरेसी में हम कैसे प्रॉफिट कमाएं ऑप्शंस ट्रेडिंग में। तो अगर आप ऑप्शंस बाइंग कर रहे हैं तो आपको 50% के ऊपर की एक्यूरेसी के सपने नहीं देखने चाहिए। इंस्टेड आपको रिस्क टू रिवॉर्ड पे फोकस रखना चाहिए, तभी आप इतने बड़े बड़े प्रॉफिट्स जनरेट कर पाएंगे। तो आप यहाँ मेरे प्रॉफिट्स अगर देखें तो ये साढ़े चार, साढ़े चार, हाँ, नौ लाख, ये साढ़े तीन, साढ़े बारह, एंड ये तीन और साढ़े पंद्रह, साढ़े सत्रह, साढ़े अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, रफली बाईस लाख के आसपास प्रॉफिट है। एंड जैसे कि मैंने आपको लॉसेस दिखाए, चार लाख के मेरे लॉसेस थे सिर्फ ये एक indicator से। तो बाईस माइनस चार इज़ रफली अठारह लाख, जो कि होता है डेढ़ लाख पर मंथ पंद्रह लाख के कैपिटल पे। तो मैंने दस परसेंट पर मंथ इस indicator से जनरेट किया है। ये मेरा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है। एंड अब मैं आपको चल के दिखा देता हूँ indicator. सो indicator जो है मेरा तो ये indicator जो एक्चुअली मेरे कोर्स का पार्ट है, बट मैं यहाँ पे आपको फ्री में दिखा रहा हूँ। एंड सिर्फ indicator के बेसिस पे मेरी स्ट्रैटेजी नहीं थी, स्ट्रैटेजी में और भी थोड़ा सा एडवांस कंसेप्ट्स थे, तो वो मैं आ, सिर्फ कोर्स में ही कवर कर रहा हूँ, वो मैं यहाँ पे नहीं कवर कर रहा हूँ। तो अगर आपको वो चाहिए तो आप the Logical Traders dot in पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं एंड फिर वहाँ से आपको कॉल बैक आ जाएगा। तो ये मैं आ गया हूँ मेरे indicator पे। तो ये indicator क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, इसका लॉजिक क्या है, अब हम वो समझेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको indicator दिखाता हूँ। तो ये है indicator का फॉर्मूला। ना ये फार्मूला दिखने में थोड़ा कॉम्प्लेक्स होगा, बट इसमें आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल है इसको समझना एंड मैं अभी इसको आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इसको हम बोलते क्या हैं, इसको हम बोलते हैं क्रैक स्प्रेड। क्रैक स्प्रेड, ये क्रैक स्प्रेड होता क्या है, क्योंकि जब भी क्रूड ऑयल जो होता है वो आप ज़मीन से निकालते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो सीधा अपनी गाड़ी में तो डालते नहीं हैं, उसको हमको किसी फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है, मे बी पेट्रोल डीजल जो भी। तो क्रैक स्प्रेड क्या करता है, वो यूएस में जो क्रूड ऑयल के जो प्राइस है और जो रिफाइंड प्रोडक्ट्स के प्राइस हैं जैसे कि पेट्रोल डीजल गैसोलीन, उनका डिफरेंस कैलकुलेट करता है कि उनका डिफरेंस कितना है। तो बेसिकली जो रिफाइनर्स हैं उनका प्रॉफिट मार्जिन कितना है। तो यहाँ पे जो फार्मूला है ये है, ये जो आरबी है ये होता है गैसोलीन, ये एचओ जो है ये है हीटिंग ऑयल, और ये सीएल जो है ये है क्रूड ऑयल। तो इसको कहते हैं हम three two one crack spread. और इसमें क्या किया है हमने, गैसोलीन और हीटिंग ऑयल को ऐड किया है तीन बैरल, ये 84 दो बैरल के लिए है और ये 42 एक बैरल के लिए है, और उसको माइनस किया है क्रूड ऑयल के तीन बैरल से एंड then तीन से डिवाइड कर दिया है। तो इससे हमें पता चल रहा है कि यूएस के रिफाइनर्स की मार्जिन्स कितनी है, कितने वो लोग पैसे कमा रहे हैं। तो यहाँ 84 इसलिए यूज़ किया है क्योंकि जो हमारे ये गैसोलीन और हीटिंग ऑयल है ये गैलन्स में काउंट होता है और क्रूड ऑयल जो है वो बैरल्स में काउंट होता है। तो इसलिए क्रूड ऑयल को हमने थ्री ही रखा है और यहाँ इसको 84 और 42 किया है क्योंकि 84 मतलब दो बैरल और 42 मतलब एक बैरल, एंड then उसको थ्री से डिवाइड किया। तो इसलिए इसको कहते हैं three two one crack spread. Now अब हमने क्या किया इसमें, इसमें बेसिकली हमको कुछ नहीं करना है, ये क्रूड ऑयल का एक पॉजिटिवली कोरिलेटेड एसेट है, तो जहाँ जिस डायरेक्शन में ये जा रहा है उसके चांसेस हो जाते हैं कि क्रूड ऑयल भी उसी डायरेक्शन में जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, मल्टीपल इस पे मैंने टेक्निकल लेवल्स बना के रखे हैं, पैटर्न्स बना के रखे हैं। तो इसके बेसिस पे अगर मैं let's say मैंने यहाँ पे ये जो ट्रायंगल है इसके नीचे ब्रेकडाउन हुआ था ट्वेल्थ अप्रैल को, तो अब मैं क्या करूँगा, ट्वेल्थ अप्रैल को मेरे को एक सिग्नल मिल गया है कि क्रूड ऑयल में बेरिश एक सिग्नल है, यहाँ से ये बता रहा है कि क्रूड ऑयल गिरने वाला है। तो अब हम क्रूड ऑयल के चार्ट पे जाके देखेंगे कि हमें हमें शायद ट्वेल्थ अप्रैल को कुछ दिख रहा है क्या। तो आप यहाँ देखेंगे अगर, तो यहाँ ट्वेल्थ अप्रैल को कुछ नहीं था, क्रूड ऑयल इनफैक्ट बुलिश था, 1.94% अप क्लोज हुआ था, बट अगले कुछ दिन में वो नीचे आ गया। ये हमारा एक सपोर्ट बना हुआ था, इसके नीचे आ गया एंड then अगले कुछ दिन में आप देख सकते हैं बहुत ही बड़ा क्रैश आया था क्रूड ऑयल में, तो कितना ऑलमोस्ट सोलह परसेंट का क्रैश आ गया क्रूड ऑयल में अगले कुछ दिनों में। सो सिंस uh, मुझे indicator ने पहले ही बता दिया था कि क्रूड ऑयल में गिरने के चांसेस अब हैं एंड मेरी स्ट्रैटेजी के हिसाब से भी मुझे ये uh, पता चल रहा था कि यहाँ पे गिरने के चांसेस हैं, इसलिए मैंने यहाँ क्रूड ऑयल जो है शॉर्ट किया पुट ऑप्शंस खरीद के। नाउ उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आप देख सकते हैं कि क्रूड ऑयल अगले कुछ दिनों में कैसे गिरा और कितना गिरा। सो, यहाँ थर्ड मे पे फाइनली जाके उसने सपोर्ट लिया एंड शायद मैंने यहीं प्रॉफिट भी बुक किया था। I don't know, profit and loss statement एक बार फिर से देख लेते हैं। सो यस, आप देख सकते हैं सेकंड मे को डेढ़ लाख का प्रॉफिट, थर्ड मे को ढाई लाख का प्रॉफिट, तो ऑलमोस्ट चार लाख का प्रॉफिट ये सिर्फ एक ट्रेड पे। एंड ऑफ कोर्स मेरी स्ट्रैटेजी का पार्ट था, ये सिर्फ indicator के बेसिस पे नहीं था, स्ट्रैटेजी भी थी साथ में। तो अगर आपको स्ट्रैटेजी के बारे में जानना है तो आप अगेन रजिस्टर कर सकते हैं the logical traders dot in पे। अनफॉर्चुनेटली वो स्ट्रैटेजी मैं फ्री में नहीं शेयर कर सकता क्योंकि मैंने पहले ही बहुत सारे इंडिकेटर्स एंड स्ट्रैटेजी फ्री में शेयर कर दी है, तो वो जो मेरे जिन लोगों ने स्ट्रैटेजी ली है उनके लिए थोड़ा अनफेयर हो जाएगा अगर मैं वो सब भी फ्री में शेयर करने लगूँ तो। So if you are interested in the strategy, please go to w w w dot the logical traders dot in and register over there, and you'll get a call back from me. And that was all for this video. And video पसंद आया, I'm sure India में again ऐसा कंटेंट आपको कहीं।